ये उस समय की बात है जब मैं बारहवीं कक्षा में था। मेरे क्लास में एक लड़की थी सुधा। वैसे मेरा बॉडी स्ट्रक्चर और उसका बॉडी स्ट्रक्चर एक जैसा ही था। हम दोनों सबसे अच्छे दोस्त थे। वैसे मुझे क्रॉस ड्रेसिंग में कोई दिलचस्पी नहीं थी। एक दिन हम दोनों सर के पास कुछ संदेह पूछने गए थे। वहाँ वो सर के सामने थोड़ा झुकी तो मुझे अंदर उसकी लाल ब्रा दिख गई। वाह, कितनी सुंदर ब्रा थी। मेरा वो खड़ा हो गया था उसे देख के। फिर रोजाना मैं किसी न किसी बहाने उसकी ब्रा देखने का प्रयास करता रहता था। उसके घर वाले मुझे जानते थे क्योंकि उसके घर में भी मेरा काफी आना जाना लगा रहता था। उसके घर में उसकी माँ, पापा और एक बड़ा भाई था। बारहवीं में हमने दोनों ने बायोलॉजी विषय लिया था। मैं काफी बार उसके घर जाकर पढ़ाई करता था। हम दोनों बहुत अच्छे दोस्त थे। एक दिन हम रिप्रोडक्शन टॉपिक पढ़ रहे थे और उसमें काफी सारे मुश्किल टर्म थे। सुधा को कुछ समझ नहीं आ रहा था, वो बार बार मुझ पर शक पूछ रही थी और मैं जवाब नहीं दे पा रहा था क्योंकि टॉपिक ही ऐसा था। और ये टॉपिक भी ऐसा था कि स्कूल में सर अच्छे से नहीं पढ़ते थे। मैंने बोला, देखो सुधा, मुझे पता तो है ये सब, पर कैसे बताओ पता नहीं। वो बोली, ऐसे समझो कि मुझे समझ आ जाए। मैंने बोला, सुधा तुम लड़की हो और मैं लड़का, ऐसे कैसे बताऊं? वो बोली, देखो मुझे इस बार अच्छे नंबर लाने हैं और मुझे ये टॉपिक समझना ही है, तो तुम लड़का लड़की छोड़ो और टॉपिक समझ दो। मैंने बोला ठीक है, लेकिन बाद में मुझे कुछ मत बोलना। वो बोली ठीक है। उस दिन सुधा ने एक वाइट शोल्डर का top और पिंक लॉन्ग स्कर्ट पहनना था और मेन नॉर्मल पेंट शर्ट। पहला विषय था ब्रेस्ट। उसे पता ही नहीं चल रहा था कि ये होता क्या है। मैंने फिर उसको बताया कि कोशिश की तो वो बोली पर क्या? मैंने बोला अरे यार तुम्हारी चूची। वो बोली अच्छा, मुझे तो समझ ही नहीं आया। फिर उसमें उसके अलग भाग के नाम। वो बोली मुझे समझ नहीं आ रहा। मैं बोला अब मैं कैसे समझूं फिर? वो बोली मैं top उतारती हूँ, तुम मुझे वापस बता दो कि कौन सा भाग क्या होता है। फिर उसने अपना सफ़ेद top उतारा और उसने अंदर लाल ब्रा पहनी थी। मैं बोला वाह कितना सुंदर है। वो बोली मजाक नहीं पड़ी कर रहे हैं हम। फिर उसने ब्रा भी निकाल दी और बोला आप बताओ। फिर मैंने उसकी चूची अपने हाथ में ली और हर पार्ट एक एक कर छू कर बताया और चूची दबाने के लिए भी तैयार हो गई। वो भी बोली चलो ठीक है, अब कुछ गुरु दक्षिणा तुम भी ले लो। वो दिन बस उतना ही सिखाया हमने और फिर सुधा ने अपने कपड़े पहने। अब ये किस्सा होने के बाद मैं सुधा को देख के मुस्कुराता था क्योंकि मुझे वो सब याद आ जाता था। अगले दिन फिर मैं उसके घर पढ़ाई के लिए गया। आज उसने एक ब्लैक top और पिंक लॉन्ग स्कर्ट पहनी थी। आज का विषय है मासिक धर्म चक्र का मतलब है जो हर महीने लड़कियों को होता है वो। आज फिर सुधा को विषय समझ नहीं आ रहा है। मैंने उसे बोला यार तुम लोगों को ही होता है फिर भी तुम्हें पता नहीं चल रहा। वो बोली प्रक्रिया तो समझ पर पार्ट्स के नाम नहीं पता चल रहे।
कृपया समझाओ ना। मैंने बोला अब उसके लिए तो तुम्हारे कपड़े उतारेंगे, पहले अपना ब्लैक top उतार दिया था, आज उसने ब्लैक ब्रा ही पहनी थी तो वो भी निकल दिया। फिर उसने अपनी स्कर्ट उतार दी और उसने लाल पैंटी पहनी थी वो भी उतार दी। मैं जिंदगी में पहली बार किसी लड़की को नंगी देख रहा था। मैंने सुधा को बोला वाह सुधा तुम कितनी खूबसूरत हो। वो हंसी और बोली टॉपिक पर आओ, यहाँ वहाँ की बात बाद में। तो मैंने उसे सब कुछ समझा दिया और फिर बोला सुधा तुम बहुत खूबसूरत हो, तुम मेरी जिंदगी की पहली लड़की हो जिसको मैंने पूरा नंगा देखा है, और शायद मैं ही वो पहला लड़का हूँगा जिसने तुमको ऐसा देखा है। वो बोली नहीं। मैं शौक हो गया। मैंने बोला क्या तो किसने तुम्हें ऐसा देखा है? वो बोली किसी को बताओगे तो नहीं ना। मैंने बोला अब मैंने तुमको पूरा ऐसा देखा है तो मैं किसी को क्या बताऊंगा। वो बोली मेरे भाई ने मुझे काफी बार ऐसा देखा है। मैंने बोला क्या राहुल भैया ने? उसने हाँ बोला, वो काफी बार मेरे साथ बॉडी प्ले करता है। मैंने बोला फिर तो तुमने भी उनको पूरा नंगा देखा होगा। वो बोली हाँ। मैंने पूछा क्या तुम लोगों ने कभी रियल सेक्स भी किया है? वो बोली नहीं, मेरी या में मैंने कभी नहीं लिया है। मैंने बोला वाह यार तुम बहुत भाग्यशाली हो। वो बोली मेरा एक काम करोगे? मैंने बोला क्या? वो बोली तुम बहुत क्यूट हो लड़की की तरह, मुझे तुम ये स्कर्ट और top पहन के दिखाओ ना। मेरे शरीर पर अभी तक बाल नहीं आए थे। मैं मन गया, मैंने अपने पूरे कपड़े उतार दिए और पहले उसकी लाल पैंटी पहन ली। मैंने अपना उसको एडजस्ट किया और फिर उसकी काली ब्रा पहन ली मैंने। फिर हमसे थोड़ी रुई भर ली चुची बनाने के लिए। बाद में मैंने स्कर्ट पहन ली और ब्लैक top भी। सुप्रिया ने फिर मेरे बाल बनाए लड़की की तरह और उसकी क्लिप ये पहन ली। फिर उस दिन से ये हमारा सामान्य दिनचर्या था। उसके घर पर जाके पढ़ना और जब कोई नहीं होता तब मैं सुधा के कपड़े पहनता था और हम दोनों लड़की की तरह दोस्त बनके पढ़ाई करते थे। कुछ दिन तो ये सब सामान्य थे, लेकिन अब मेरे अंदर भी लड़कियों वाली फीलिंग ही आने लग गई और क्योंकि हम लोग बड़े हो रहे थे तो हमारे हार्मोन भी सेक्स करने का मन करते थे। सुधा काफी बार उसके और उसके भाई के बॉडी प्ले के बारे में मुझे बताती थी तो मुझसे भी मन करता था कि मैं भी उसके भाई के साथ रहूं। मैंने उसको बोला सुधा मैं जैसे ये लड़की के कपड़े पहनती हूँ तो मेरी भी लड़की की तरह सेक्स का मन करता है। वो बोली वाह तुम एक काम करो मेरी भाभी बन जाओ। मैं बोला मतलब? वो बोली मेरा भाई काफी बार बोलता है सुधा तेरे साथ करता तो हूँ पर तू मेरी बहन है इसलिए ज्यादा कुछ नहीं कर पता, तू तेरी कोई दोस्त दिला दे तो तुम मेरी भाभी बन जाओ। मैं खुश हो गई। फिर सुधा ने अपने भाई को बोला कि मेरी एक दोस्त तैयार है आपके साथ सब करने को। तो उसने संडे प्लान बनाया। संडे उसके मॉम डैड बाहर गए हुए थे। सुधा ने भाई को भी बाहर भेज दिया, बोला आप एक बजे आना। मैं सुबह सुधा के घर गई। सुधा ने पहले से मेरे लिए एक पिंक top और लॉन्ग स्कर्ट सेलेक्ट करके रखी थी।
जब मैं उसके घर गई तो वो पहन के तैयार हो गई, फिर सुधा ने मेरा मेकअप भी कर दिया। अब मैं असली लड़की लग रही थी। एक बजे उसका भाई आया, सुधा ने लंच बनाया था। जैसे ही राहुल ने मुझे देखा वो मुझे पहचान गया और बोला, तुम सुधा? बोली, नहीं, ये अब राधा है। आपको कैसी लगी? उसका भाई बोला, वाह राधा, तुम तो बहुत ही सुंदर लग रही हो। मैं शर्मा गई। फिर राहुल मेरे पास आया और मेरे होठों पर एक किस कर दिया। वाह कितना अच्छा था। मैं उसको लपेट गई और सुधा के सामने ही हमने दस मिनट तक लिप किस किया। फिर मैंने राहुल को अपना और खींचा और उसको बेडरूम में बिस्तर पर ले गई। सुधा भी पीछे पीछे आ गई। मैंने राहुल को जकड़ लिया और फिर उसको लिप किस करने लगी। करते करते हमारा बैलेंस बिगड़ गया और हम बिस्तर पर गिर गए। लेकिन हमने किस जारी रखा और किस करते रहे। इस कहानी का अगला भाग जल्द ही आएगा। तब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आपके महत्वपूर्ण सुझावों के लिए कमेंट बॉक्स खुला है। आपको कहानी में क्या ट्विस्ट चाहिए वो भी आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। कृपया बने रहें।